सबसे पहले मैं आप सबको शुक्रिया कहना चाहूंगा कि आप सभी के मोटिवेशन के वज़े से जो हमारा सेकंड माइलस्टोन था 50,000 सब्सक्राइबर्स का वो अच्छी हो चुका है हमने छे मैने पर लिए चैनल स्टार्ट किया था या पर हमने जो भी चीज़े आपकी ले सब्सक्राइबर्स का वो भी हम लोग अच्छीव कर लेंगे यह मैं होप्स रखता हूँ आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक सबसे पॉपिलर सबसे जो कॉमनली यूज़ इंडिकेटर है रिल्टिव स्ट्रेंट इंडेक्स उसके बारे में लेकिन आप लोग जो RSI यूज़ करते हूँ वो यह RSI जो कि नॉर्मल वाला RSI जो RSI हम लोग आज इस वीडियो के अंतर बात करने वाले यह वो RSI है यह एडवांस लेवल का RSI है इसमें बहुत सारी अडवांस लेवल की चीज़े आपको देखने को मिलेगी इसकी efficiency और इसकी efficiency अगर आ आप आपके strategy में यह RSI perfectly fit कर सकते हैं कैसे यह वीडियो last तक देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कहां से apply करना है कैसे apply करना है free में available है सबके लिए और directly आप apply कर सकते हैं लेकिन उसको use कैसे करना है क्या-क्या feature से इसके यह सारा जानने के लिए आपको वीडियो को लास तो देखेंगे जो हम ट्रेडिंग वीव पर चार्ट देखते हैं त्री मिनिट का भी बैंक नियुप्टी का चार्ट हम लोग देख रहे हैं और जो regular RSI है वो यहाँ पर हमने apply करकर रहा है चार्ट के पर आप देख सकते हैं तो इसका जो feature है वो आपको शायद से और पता है बहुत सारे लोगों को जैसे कि यहाँ पर दो तरीके के levels हम लोग रखते हैं इसके settings में आपर जाएंगे इसका length हम लोग रखते है 14 यह default settings में यहाँ पर रखी है यह default चीज़े यहाँ आपको दिख रही है यह जो orange color का आपको दिख रहा ही RSI based moving average है कुछ-कुछ लोग इसक का मतलब क्या कि यह जब वापिस यहाँ से अंदर आएगा तो हमें करना होता है selling तो यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो इस वाले case में यह gap down market open हुआ है तो that's okay कि यहाँ पर मिल गया लेकिन बहुत कम बार ऐसे होता है जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर वहाँ पर अंदर जाके यह RSI भी निचे आ गया और उसके साथी साथ यह bank newty भी आपका निचा आ चुका तो सिर्फ यह जो over bought and over sold वाली condition है इस पर reliable हो के हम लोग इसको use कर सकते हैं क्या बिलकुल नहीं तो इसके लिए जो old वाला RSI है इसके भी कुछ advantages वहाँ पर है और इस आई बटन पर क्लिक करने तो उसका link आपको मिल जाएगा तो यह previous RSI कुछ इस तरीके से आप उसको use कर सकते थे जो की popularly use होता है directly सिर्फ RSI के उपर base हो कि हम लोग trading नहीं करते हैं इसको हम लोग use करते हैं हमारे strategy के अंदर integrate करते हैं और फिर हम लोग इसको use करते हैं लेकिन आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको type करना है better RSI जैसे आप better RSI type करोगी तो यह जो second indicator है better RSI with bullish bearish market cycle इसका यह author है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है यह आपके screen पे apply हो जाएगा तो जैसे यह screen पे apply हो जाते है आपको यहाँ पे दीखेगा कि यह white color में है तो actually यह जो वापी switch कर देता हूँ जो हमारा dark background है उसके साथ यह मैंने switch कर दिया है तो यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा ही RSI apply हो चुका है सबसे important चीज़ इसमें क्या अलग है तो आप देख सकते है कि इसमें एक तो सबसे पहली चीज़ आपको दिखा दू कि 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 इतने सारे reference lines है जो इसकी features को बनाते है एक अलग-अलग तरीके से इसको present करते है आप देख पाएंगे 70 के ऊपर का जो area है वहाँ पे थोड़ असा आपको reddish part दिख रहा है नीचे के side में भी आपको reddish part दिख रहा है जो below 30 है तो यह overbought और oversold conditions को वहाँ पे highlight करता है अभी जरूर 50 का level है यह बहुत सही तरीके से इसमें बनाया है आप देख सकते कि बीच वारा 50 का line है यह तीन color में आपको दीखेगा white में red में और green में तो green का मतलब क्या है कि अगर यह green color में दिख रहा है तो इसका मतलब है कि यह bullish market चल रहा है अगर यह silver या white color में दीख रहा है तो इसक sideways है तो white color में है तो यह बहुत सही तरीके से इसको indicate करते है यह जो levels है और इसी के साथ साथ हम लोग इसको use भी कर सकते है कुछ अलग अलग तरीके से कैसे मैं आपको बता देता हूँ अभी जो यह बीच वाला 50 का line है जिसके colors आप देख सकते है यह कैसे कैसे change होते है मैं उपर चल रहा है नीचे भी अगर आ जाएगा और यह 40 वाले line के जब तक वो नीचे ने आएगा जब तक उसको cross ने करेगा तब तक यह बिल्कुल green color में रहेगा आप देख सकते हैं यहां से लेकिए यहां तक यह green color में है और यहां से यह बिल्कुल नीचे के side में चला गय या oversold condition में यहां पर oversold का भी mark up red color में देख सकते हैं तब जाके यह middle line red color में जला गया बन गया और यह कब तक red रहेगा जब तक यह पुरा cross करके वापिस उपर नहीं आएगा 60 के अबवद तब तक यह रहेगा आपका बिल्कुल middle वाला line रहेगा red color में आप पीछले भी example द cross नहीं करेगा तब तक वो आपको green में नहीं लेगे जाएगा तो वो तब तक क्या करेगा मतलब कि क्या कि यहां से निकला और 60 को cross कर दिया है और 70 को cross नहीं किया है तो market आपका sideway चला गया है और इसलिए यह बीच वाला white line आप देख सकते हैं पूरा यहां तक white है जब इस 60 को cross नहीं 60 को cross कर दिया लेकिन उपर ना जाते हो वापिस नीचा आया sideways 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 और जब यह 30 के बिलो आया तब तक यह white है जब 30 के बिलो गया तब जाके यह red हो इस तरी के से आप इसको देख सकते हैं समझ सकते हैं इसके setting में जाके मैं आपको suggest करूँगा एक setting आप इसकी change कर ल इसको यूज करने का बहुत सिंपल तरीका है देखिए जब तक आपका line जो है बीच का यह green color का है आपको ऐसे crossover डूढने RSI के जो आपके RSI को cross करके उपर जा रहा है जब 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 जी यह cross करके उपर जाएगा तब तब यह market आपका उपर लेके जाएगा आप यहाँ लेकिन वापिस जब cross किया तो यह वहाँ से ऊपर चला गया उसके बाद यह कब cross हुआ हम लोग वो चेक करते देखिए यहाँ पर वापिस यह cross हुआ है तो यहाँ से यह वापिस एक बार market यहाँ से ऊपर के side में चला गया तो यह बहुत simple तरीके सा आप इसको यूज कर सकत यहाँ पर यहाँ पर चोटा सा फॉल आप को देखने को मिला यहाँ पर थोड़ा सा side बेच चला गया लेकिन जब इसको अच्छे से cross वर करके नीचे आ गया यहाँ पर आप देख सकते आच्छा खासा follow आप को देखने के बला side बेच चला गया और उसके बाद वापीस यहा आपको चाहिए और उसके साथ ही चेक करिए कि क्या ही RSI किस तरीके से यूज कर रहा है किस तरीके से अपना या पर behavior चेंज कर रहा है तो तब जाके आपको decision लेने में इसकी help होगी तो यह जो RSI इसको हम लोग सिंगल है यूज ने करेंगे इसके साथ हम लोग दो इंडिके दिख जाएगा इपी यहाँ पर दिख रहा है रिमार्क लों सम्न यहाँ से आपका author दिख रहा है इसको इपर क्लिक कर दीजे और दूसरा जो indicator हमें यहाँ पर यूज करना है वह हम लोग यूज करेंगे वाल्यूम इंडिकेटर जो टेकनिकल स्कांटर आता है यह दोनों से कर देंगे सेट करने के बाद यह वाल्यूम के इसको आप इनेबल कर दीजे कलर चेंड करके फुह आपने इसमें ट्रेड कैसे करना होता क्ले इसमिल सी चीजिए मैं तो सेम साइकल यहाप आप चेक करेंगे तो आपका सूपर ट्रेंड दिखा रहा है कि यह रेड कलर में है इसका माणलब सेलिंग पोटेंशल बन रहा है लेकिन एक चीज़ आप आप देखेंगे तो यहाँ यहाँ पर साइड वे जाके ऊपर के सेड में चला गया जो की रिजल अबरेज के ऊपर चाहिए बिलकुल प्र चाहिए तो अभी यह कैसे यह सिनेरियो प्रूव हो सकता है आप देख सकते है कि अंदर चला गया आरेसा है वापिस यहाँ से यह बाहर के तरफ निकला तो यह आपका सूपर टेंड अलड़ी रेड में चल रहा था और यहाँ पर कर सकते हैं कि आपके जो वाल्यूम केंडल से वह आपके मुविंग अवरेज से बाहर के सेड में आ रही है तो क्या हम लोग यहाँ पर सेल करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ से सेल करने के बाद अल्मूस 42,300 से लेके यह मार्केट को नीचे लेकर आया 42,90 तक मतलब यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर OSI क्रॉस करके जा रहा है यहाँ पर से नहें जाना चाहिए चाहिए तो यह वाला जो क्रॉसर जब आयागा तो आपका सुपर ट्रेंड औलरी ग्रीन कलर में था इस पॉइंट पे तो यह बिल्कुल सही है लेकिन जो ओके पी वो भी आपको same scenario देखने को मिल जाएगा कि आपका super trend green color में है आपकी volume candles यहाँ पे भी moving average को touch कर रही है moving average की below नहीं चल रही है so that's totally okay we can move and get entry into this trade तो यहाँ पे हम लोग trade बिल्कुल भी ले सकते आप देख सकते कि यहाँ से हाँ से लेके जब market कहा तक उपर गया है तो वो mark करके दिखा देता हूँ यहाँ तक तो अगर हम लोग यहाँ पे trade लेंगे 42,375 तो high वहाँ पे मिलता है 700 तो almost 302, 350 points का यहाँ पे gain मिलता है इतना छोड़ दीजे हम लोग अगर यहाँ पे entry भी करेंगे stop loss अम लोग यहाँ पे रखेंगे आपका entry बनेगा 400 पे stop loss रहेगा 330 पे 70 points का stop loss अगर रखते है तो 140 point का target जो है 1-2-2 के receiver ratio से में आसानी से यहाँ पे मिल जाए और राइट तो यह बहतरीन तरीका है इस new RSI को use करने का along with pivot point super trend and volume indicator So I hope आपको यह जो नया RSI indicator है और यह जो strategy है यह आपको पसंदाई हो तो सबसे पहले like कर दीजिए यही like है जो हमारा motivation है और यही motivation है जिसने हमें 50,000 subscribers तक वहाँ पे पहुचा है तो बहुत चल दी हम लोग next milestone भी आच्छू करेंगे आप support से तो आपको request करेंगा सबसे पहले वीडियो को like कर दीजिए चानल को subscribe करिए नीचे वहाँ पे subscribe button पे click करिए bell button पे click करके all options select करिए ताकि जो ऐसे नए नए वीडियोज हम लोग लाते है इसका आपको notification मिले और आपको पता चले कि SEC strategies हमने यहाँ पे lie है और हमारे टेलिग्राम चानल को भी join करिए जिसका link नीचे description में दिया गया है हमारे जो genuine टेलिग्राम चानल है उसका link आपको सिर्फ हमारी वीडियोज के नीचे ही मिलेगा उसी को जाके click करिए और टेलिग्राम के subscribe करिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब सब्सक्राइब गुट बाइ